आपका दोस्तों हमारे इस YouTube platform Rudra civil services में। आज हम अठारह के विद्रोह की चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पूरा देखना हो तो ही आगे बढ़े, क्योंकि तभी आपकी समझ विकसित हो सकती है। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो मुझे उम्मीद है वीडियो पूरा देखेंगे, अदरवाइज आप वीडियो अभी बंद कर दें। क्यों? क्योंकि आधी अधूरी समझ बड़ी खतरनाक होती है। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आइए आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह यकायक से नहीं हुआ। इस विद्रोह के पीछे एक पृष्ठभूमि रही। ये पृष्ठभूमि सत्रह से शुरू होती है बक्सर के युद्ध से, जहाँ मीर कासिम के विरुद्ध लड़ते हुए हेक्टर मुनरो की सेना के कुछ सिपाही विद्रोह करके कासिम से मिल गए थे। हालाँकि बाद में इन पर मुकदमा चलाया गया और तोप के मुँह पर बांधकर उड़ा दिया गया था। इसके बाद 1806 में वेल्लोर मठ, जो कि कर्नाटक में है, यहाँ का विद्रोह देखने को मिलता है। यह सेना द्वारा किया गया प्रथम धार्मिक विद्रोह था। इसके नेतृत्वकर्ता बलवंत राव फड़के थे। यह जो बेलोर मठ का विद्रोह हुआ वो माथे पर तिलक लगाने, दाढ़ी रखने और पगड़ी बांधने को लेकर हुआ था। इसी समय सेना में हैट लगाए जाने का नियम बना, जिस पर चमड़े व चमड़े का तुर्रा व पंख लगा होता था। यह तुर्रा गाय और सुअर के चमड़े से बनाया जाता था। एक प्रश्न महत्वपूर्ण है कि इस बात को बाहर फैलाने वाले व्यक्ति कौन थे? तो टीपू सुल्तान के पुत्र थे। इसके बाद से 1824 में सैंतालीसवीं पैदल सैन्य टुकड़ी का विद्रोह हुआ, जो कि बैरकपुर में सिपाहियों ने समुद्र मार्ग से वर्मा जाने से इनकार कर दिया, क्योंकि तत्कालिक समय में हिंदू रीति रिवाज, हिंदू धर्म में समुद्र पार करना धर्म के विरुद्ध था। हालाँकि सिपाहियों को, जो विद्रोही सिपाही थे, उन्हें फांसी दे दी गई। इसी तरह 1844 में चौसठवीं रेजिमेंट ने अतिरिक्त भत्ता न मिलने पर सिंध जाने से मना कर दिया था। इसके बाद लॉर्ड डलहौजी के काल में अठारह सौ उनचास में बाईसवीं, 1850 में छाछठवीं और अठारह सौ बावन में अड़तीसवीं देशी पैदल सेना ने बगावत की थी। तो ये सब पृष्ठभूमि रही। इसके बाद से अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ, तो सबसे पहले मैं आपको विद्रोह के विस्तार और विद्रोह के जो योजना थी, कैसे आखिर वो विद्रोह प्रारंभ हो गया, तो इस पर मैं चर्चा कर देता हूँ। तो देखते हैं कि विद्रोह की जो योजना बनी थी वो नाना साहब, जिन्हें धोंडू पंत भी कहा जाता था, के निकट जो निकटवर्ती थे अजीमुल्ला खां और सतारा के पदच्युत यानी पद से हटाए गए राजा, उनके पेंशन वृद्धि की पैरवी में लंदन गए वकील रंगोजी बापू को अंग्रेजों की ओर से निराशा हाथ लगी, यानी ये पेंशन बहाली फिर से नहीं हो सकी। इसके बाद से अजीमुल्ला खां ने बिठूर कानपुर में नाना साहब के साथ मिलकर इस विद्रोह की योजना का को अंतिम रूप दिया और 31 मई अठारह सौ सत्तावन का दिन क्रांति के लिए निश्चित किया गया। क्रांति के प्रतीक के तौर पर कमल और रोटी को चुना गया। कमल के फूल को उन सैन्य टुकड़ियों तक पहुँचाया गया जो विद्रोह में शामिल थी, तथा रोटी को एक गाँव का चौकीदार दूसरे गाँव तक पहुंचाता था। हालाँकि कमल और रोटी की यह बात संदेहास्पद प्रतीत होती है।
इसके बाद से हम कुछ घटनाक्रम देख लेते हैं। सबसे पहले जो चर्बी लगे कारतूसों के प्रयोग को लेकर सैनिकों में अशांति उत्पन्न हुई थी, उसी के मद्देनजर 23 जनवरी अठारह सौ सत्तावन में बंगाल में दमदम के सैनिकों ने कारतूसों के प्रयोग से इनकार कर दिया। इसके बाद 26 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को बंगाल के बहरामपुर में फिर सैनिकों ने कारतूसों के प्रयोग से इनकार किया। उन्नीसवीं एनआई सैन्य ये सैन्य बल था। इसके बाद 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी, जो कि मुर्शिदाबाद बंगाल में है, के चौंतीसवीं एनआई रेजिमेंट के सैनिक मंगल पांडे का विद्रोह हुआ, जिन मंगल पांडे ने सार्जेंट यूरन तथा लेफ्टिनेंट बाग को गोली मार दी। हालाँकि यूरन इसमें बच निकले। 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई। प्रश्न महत्वपूर्ण है कि मंगल पांडे कहाँ के निवासी थे? तो वर्तमान बलिया जिले के निवासी थे। इसके बाद 24 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में 85 सिपाहियों ने कारतूसों के प्रयोग से इनकार कर दिया। इन सभी को बड़ी लंबी सजाएं दी गई। इस सबके मद्देनजर 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ छावनी में तैनात सिपाहियों का खुला विद्रोह होता है। मेरठ में जो उस समय तैनात जनरल था हैबिट, उसके पास 2200 यूरोपीय सैनिक थे, लेकिन उसने इस जो ये सैनिक आगे विद्रोही आगे बढ़े इसे रोकने की चेष्टा नहीं की। 11 मई को ये विद्रोही दिल्ली पहुंचे और वहां के 80 वर्ष के हो चुके बूढ़े बादशाह बहादुर शाह जफर यानी बहादुर शाह द्वितीय को पुनः भारत का बादशाह घोषित कर दिया और उनके नेतृत्व में इस अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिगुल बजा दिया। 12 मई को विद्रोह पर दिल्ली पर विद्रोहियों का पूरी तरी, पूरी तरीके से अधिकार हो चुका था। आइए इस विद्रोह के स्वरूप में कहाँ कहाँ ये विद्रोह हुआ, कैसे कैसे इसका विस्तार हुआ, सब पर हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं दिल्ली। एक बात महत्वपूर्ण है कि दिल्ली और बरेली दोनों जगह विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो जनरल बख्त खां, जिन्हें खान बहादुर खां भी कहा जाता है। तो 12 मई अठारह सौ सत्तावन को मुगल सम्राट बहादुर शाह को पुनः भारत का सम्राट घोषित कर दिया गया। इस दौरान अंग्रेज अधिकारी कर्नल रिप्ले मारा गया और लेफ्टिनेंट विलोवी जो दिल्ली शस्त्रागार का कार्यवाहक था वह भी पराजित हुआ। जनरल बख्त खां जो कि बरेली से सिपाहियों को दिल्ली लेकर आए थे, तो 14 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को अंततः अंग्रेजी सेना ने विद्रोहियों से संघर्ष प्रारंभ किया और 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को 6 दिनों तक चले इस संघर्ष के बाद पुनः दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। इसके भी पृष्ठभूमि देख लेते हैं कि जो छह दिनों तक यह संघर्ष चला, दिल्ली में जॉन निकलसन की मृत्यु हुई अंग्रेजों के, फिर दिल्ली में भयंकर नरसंहार हुआ। तत्कालीन बंबई के गवर्नर लॉर्ड एल्फिंस्टन ने इस नरसंहार की जो तुलना की है वह सत्रह के नादिर शाह के दिल्ली आक्रमण से तुलना की है। इसके बाद 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को अंततः लेफ्टिनेंट हडसन ने बहादुर शाह के एक रिश्तेदार मिर्जा इलाही बख्श की मदद से हुमायूं के मकबरे में शरण लिए हुए बादशाह को बंदी बना लिया। उसे निर्वासित करके उनकी बेगम जीनत महल के साथ रंगून भेज दिया गया, जहां 7 नवंबर अठारह सौ बासठ को अंततः बादशाह की मृत्यु हो गई। जहां रंगून में बादशाह का मजार है उस पर एक वाक्यांश लिखित है, अंकित है कि जफर इतना बदनसीब है कि उसे अपनी मातृभूमि में दफन के लिए दो गज जमीन भी नसीब न हुई। तो बहादुर शाह द्वितीय को बहादुर शाह जफर भी कहते हैं। बहादुर शाह जफर नाम से ही वो अपनी शेरो शायरी और कविताएं लिखा करते थे। इसके बाद से बादशाह के साथ गिरफ्तार उनके दोनों पुत्रों मुगल तथ मिर्जा मुगल तथा मिर्जा ख्वाजा सुल्तान और पोते मिर्जा अबू बक्र को हडसन ने दिल्ली के लाल किले के सामने गोली मार दी और इधर जो बख्त खां था, जो विद्रोही था, वो दिल्ली से लखनऊ चला गया। तो इन सब परिस्थितियों के बीच में अब वो वहाँ संघर्ष तेरह मई अठारह सौ उनसठ को संघर्ष करते हुए उसकी मृत्यु हो गई। तो इस तरीके से खान बहादुर खां को ही बख्त खां की उपमा दी गई है। इसके बाद से अब लखनऊ में विद्रोह प्रारंभ होता है। चार जून अठारह सौ सत्तावन को अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह की विधवा बेगम हजरत महल ने अपने अल्पवयस्क पुत्र विरजिस कादिर को नवाब घोषित करते हुए विद्रोह का नेतृत्व किया। इसके बाद से ब्रिटिश रेजिडेंट जो हेनरी लॉरेंस थे, मेजर हर जनरल हैवलॉक और जनरल नील, इन तीनों ने सिपाही जो विद्रोही थे उनसे कड़ा संघर्ष किया। लेकिन ये जो विद्रोहियों ने रेजिडेंसी को घेर कर आग लगा दी, जिसमें हेनरी लॉरेंस, हैवलॉक और नील इन तीनों की मृत्यु हुई। प्रश्न महत्वपूर्ण है कि किसकी मृत्यु लखनऊ में विद्रोह के दौरान संघर्ष करते हुए हुई थी अंग्रेजों की तरफ ओर से, तो लॉरेंस, हैवलॉक और नील की मृत्यु। इसके बाद नवंबर अठारह सौ सत्तावन में नए मुख्य सेनापति सर कॉलिन कैंपबेल ने गोरखा रेजिमेंट की सहायता से पुनः लखनऊ पर अधिकार कर लिया। इधर लखनऊ के बाद बेगम हजरत महल ने मौलवी अहमदुल्ला के साथ शाहजहांपुर में विद्रोह का नेतृत्व किया। मार्च अठारह सौ अट्ठावन में कैंपबेल ने यहाँ विद्रोह का दमन कर अधिकार कर लिया। इधर बेगम हजरत महल भागकर नेपाल चली गई, वहीं पर उनकी गुमनाम मौत हो गई। मौलवी अहमदुल्ला गुरिल्ला युद्ध इन्होंने प्रारंभ किया। गुरिल्ला यानी छापेमार युद्ध, छिप छिप कर ये युद्ध होता था, तो इन्होंने प्रारंभ किया। लेकिन अंततः शाहजहांपुर में यानी पुवाया में के राजा जगन्नाथ सिंह ने विश्वासघात कर मौलवी अहमदुल्ला को मरवा दिया। तो ये लखनऊ की पूरी कहानी रही। इसके बाद से 5 जून अठारह सौ सत्तावन को कानपुर में विद्रोह होता है, जिसका नेतृत्व नाना साहब जो कि बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे, जिन्हें धोंडू पंत भी कहा जाता था, इन्होंने इसका नेतृत्व किया। इनकी सहायता तात्या टोपे और अजीमुल्ला खां ने की। इधर छावनी के कमांडर जनरल सर व्हीलर ने आत्मसमर्पण कर दिया ताकि जो अंग्रेज स्त्री और बच्चे हैं उनको सुरक्षित इलाहाबाद के लिए रवाना किया जा सके। लेकिन रास्ते में ही गंगा घाट पर वो जो बच्चे और महिलाएं थी उनको गोली मार दी गई।
इस, इसी दौरान काफ़ी सारा कत्लेआम हुआ, जिसका पूरा का पूरा जो दोषी माना गया वो नाना साहब को माना गया। हालाँकि नाना साहब ने इससे इनकार कर दिया, उनका कहना था कि उन्हें इस घटना की जानकारी भी नहीं है। इधर तमाम घटनाओं के बीच 6 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को कैंपबेल ने कानपुर को अपने अधिकार में ले लिया और नाना साहब कहाँ भाग के चले गए, नेपाल चले गए। और तात्या टोपे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई से जा मिले। तात्या टोपे को राम का वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये जानना जरूरी है कि किस क्षेत्र में, जैसे दिल्ली में, कानपुर में, लखनऊ में, कहाँ किसने नेतृत्व किया और अंग्रेजों की तरफ से उस विद्रोह को किस क्षेत्र में किसने दबाया। जैसे दिल्ली में आपने देखा, लखनऊ में देखा, फिर यहाँ आपने कानपुर में देखा, किसने दबाया, तो कैंपबेल ने दबाया इस विद्रोह को। इसके बाद अब आगे देखते हैं झांसी में। झांसी में 5 जून अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह हुआ। वाराणसी में पैदा हुई झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, जो कि झांसी के महाराज गंगाधर से जिनका विवाह हुआ था, तो वो उनकी विधवा बन चुकी थी। अपने दत्तक पुत्र दामोदर राव को झांसी की गद्दी नहीं दिए जाने से बड़ी बड़ी रुष्ट थी, अतः उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध कर दिया। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को अंततः यूरोज ने पराजित किया था, अंग्रेजों की तरफ से यूरोज ने पराजित किया। यूरोज ने झांसी की रानी की मृत्यु के बाद ये कहा था कि भारतीय क्रांतिकारियों में यहाँ सोई हुई अकेली औरत अकेली मर्द है। यानी ये स्टेटमेंट पूछा जाता है कि किसका स्टेटमेंट है कि भारतीय क्रांतिकारियों में यहाँ सोई हुई औरत अकेली मर्द है, तो ये जनरल यूरोज का स्टेटमेंट है। जो तात्या टोपे थे, जिन्होंने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का साथ दिया था, वो नेपाल चले गए, जहां पे अप्रैल अठारह सौ उनसठ में सिंधिया के एक सामंत मान सिंह द्वारा विश्वासघात किया गया और 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को अंततः इन्हें तात्या टोपे को अंग्रेजों ने फांसी दे दी। झांसी के विद्रोह के बाद अन्य छोटे बहुत जो भी विद्रोह हुए उन पर हम देख लेते हैं। इलाहाबाद में मौलवी लियाकत अली ने विद्रोह का प्रारंभ किया था। इसी समय बनारस में भी विद्रोह हुआ। बनारस में विद्रोह जनसाधारण और जो सेना थी उन्होंने विद्रोह का जो नेतृत्व किया। यहाँ पर इलाहाबाद और बनारस दोनों जगह विद्रोह को कर्नल नील ने दबाया था। इसके बाद फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने विद्रोह का प्रारंभ किया था। उनकी कार्रवाइयों से इस कदर अंग्रेज भयभीत और आहत हुए थे कि उन्होंने उन पर पचास हजार का नगद इनाम तक घोषित कर दिया। अंततः जनरल रेनाल्ड ने इस फैजाबाद के विद्रोह को कुचल दिया। इसके बाद से बिहार में विद्रोह देख लेते हैं। बिहार में सर्वप्रथम विद्रोह कहाँ हुआ तो दानापुर में हुआ था। दानापुर, आरा, पटना, गया, साहब, शाहबाद जो कि जगदीशपुर है और मुजफ्फरपुर, ये विद्रोह के केंद्र थे। जगदीशपुर के जमींदार कुंवर सिंह जो कि 80 वर्ष के हो चुके थे, उन्होंने विद्रोह का नेतृत्व किया, बड़े बहादुरी से नेतृत्व किया था। कुंवर सिंह ने अपने विद्रोह का जो अपना यानी यूँ कहिए कि कुंवर सिंह का विद्रोह बड़े व्यापक पैमाने पर हुआ था और उन्होंने केवल बिहार में ही नहीं बल्कि बिहार के बाहर उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, रीवा, बांदा, आजमगढ़, लखनऊ यहाँ तक अंग्रेजों का दमन किया था और अपना झंडा फहराया। अंततः कुंवर सिंह जो कि उनकी मृत्यु हो गई गोली लगने से, वह जब उन्होंने उन्हें कोई भी अंग्रेज पराजित नहीं कर सका। जब उनके शरीर में जब गोली लगी, उनके शरीर में जहर फैल गया, उनकी मृत्यु हो गई 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को। उनके बाद उनके भाई अमर सिंह ने इस विद्रोह को जारी रखा, लेकिन इस संघर्ष को जारी रखा, लेकिन उनका प्रभाव वो नहीं रहा जो कुंवर सिंह का रहा। अंततः विलियम टेलर और विंसेंट आयर ने बिहार के विद्रोह को समाप्त कर दिया। इसके बाद से कुछ और छोटे बड़े विद्रोह जो कि असम में असम में विद्रोह का नेतृत्व मनीराम दत्त, कंदर्पेश्वर सिंह और पियाली बरुआ ने किया। हुआ क्या था कि अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय वहां के अंतिम राजा पुरंदर सिंह के दीवान जो थे मनीराम बरुआ, तो मनीराम बरुआ ने अपने पोते कंदर्पेश्वर सिंह को राजा घोषित किया। अंग्रेजों ने इसे विद्रोह माना। मनीराम और असम में विद्रोह, मनीराम और असम में विद्रोह के नायक पियाली बरुआ पर कलकत्ता में मुकदमा चलाया गया और अंततः इन दोनों को फांसी दे दी गई। महत्वपूर्ण है, पियाली बरुआ ने कहाँ विद्रोह का नेतृत्व किया? असम में। इसके बाद से देखते हैं उड़ीसा में, उड़ीसा में भी विद्रोह हुआ। यहाँ विद्रोह का जो नेतृत्व किया था वो राधे कृष्ण दंड ने किया था, पूरा नाम राधे कृष्ण दंड सेना। फिर हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में विद्रोह हुआ, वहां राजा प्रताप सिंह और उनके भाई वीर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया। राजस्थान में विद्रोह का प्रमुख केंद्र क्या था पूछा जाए तो आपका सही उत्तर होगा कोटा। यहाँ पे जयदयाल और उनके भाई हरदयाल ने नेतृत्व किया। इस नेतृत्व इस विद्रोह को मेजर बर्टन ने दबाया था। सॉरी माफ कीजिएगा, मेजर बर्टन की कोटा में हत्या कर दी गई थी। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपके दिमाग में याद होना चाहिए कि कोटा में किस अंग्रेज की हत्या की गई, तो मेजर बर्टन की। इसी तरीके से पंजाब का अधिकांश हिस्सा विद्रोह से मुक्त रहा, लेकिन फिर भी पंजाब और आसपास के इलाके में थोड़े बहुत विद्रोह का प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई देता है। इसी तरीके से महाराष्ट्र में विद्रोह का प्रारंभ रंगो बापूजी गुप्ते ने किया था। इसके बाद हैदराबाद में सोनाजी पंत ने किया था। फिर बंगलौर में विद्रोह का नेतृत्व किसानों ने किया। मद्रास में विद्रोह का जो नेतृत्व किया वो अरुणागिरी व कृष्णा नामक दो प्रमुख व्यक्तियों ने किया था, जो ज्योतिष के वेश में वहाँ के दो हिंदू मंदिर में रहा करते थे। इसके बाद केरल में भी यह विद्रोह फैला। गोवा में दीपूजी राणा ने विद्रोह का नेतृत्व किया। यह विद्रोह पूर्वोत्तर तक गया। त्रिपुरा, असम, मणिपुर, इन तीनों जगह विद्रोह हुआ। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लगभग पूरे भारत में फैल गया था। इसके बाद से हम देखते हैं कि विद्रोह में जिन्होंने साथ नहीं दिया, किसने किसने तो पंजाब के अधिकतर भूपतियों ने साथ नहीं दिया, फिर कश्मीर के महाराजा जो गुलाब सिंह थे उन्होंने विद्रोहियों का साथ नहीं दिया, हैदराबाद के निजाम जो कि सालार जंग था उस समय उसने साथ नहीं दिया, इसी तरह पाटियाला, नाभा, जिंद के सिख शासकों ने साथ नहीं दिया, इंदौर के होलकर, फिर ग्वालियर के सिंधिया, इन सभी ने साथ नहीं दिया। प्रश्न पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय अंग्रेजों का सर्वाधिक हितैषी कौन था? तो ग्वालियर के सिंधिया। इसी तरह बड़ौदा के गायकवाड़, भोपाल के नवाब या फिर बेगम कहिए, फिर साहूकार, महाजन, व्यापारी वर्ग, फिर पढ़े लिखे उच्च वर्ग, फिर चाहे वो मध्यम वर्ग हो उच्च वर्ग हो, इसी तरीके से नेपाल के मंत्री जंग बहादुर, राजपूताना, बंगाल, मद्रास, इन सभी क्षेत्रों में, इन सभी क्षेत्रों के शासकों ने विद्रोहियों का साथ नहीं दिया। अगर इन सभी ने विद्रोहियों का साथ दिया होता तो तस्वीर अठारह सौ सत्तावन की कुछ और होती। निश्चित रूप से इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। इसके बाद देखते हैं कि विभिन्न वर्गों की विद्रोह में क्या भूमिका रही। कृषक वर्ग का तो भूमिका बहुत व्यापक स्तर पर नहीं रह पाई थी। सामंत वर्ग का दोहरा चरित्र था, एक तरफ तो अंग्रेजों के सहयोगी बने रहे, दूसरी तरफ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो भी इसमें नेता भाग लिए उनके साथ भी रहना चाहते थे। फिर जो नया नवोदित मध्यम वर्ग था, जो अभी अभी मध्यम वर्ग में शामिल हुआ था, वो विद्रोह से अलग ही नहीं रहा बल्कि विद्रोह की आलोचना तक उसने कर डाली। इसके बाद साहूकार, महाजन, व्यापारी वर्ग, इन सभी ने कभी दिल से क्रांति का साथ नहीं दिया। उच्च वर्ग तो पूरी तरह तटस्थ रहा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अठारह सौ सत्तावन विद्रोह में व्यापारी, पढ़े लिखे लोग, जमींदार और भारतीय शासकों ने हिस्सेदारी नहीं की। आगे देखते हैं दोस्तों कि विद्रोह के कारण क्या रहे। तो विद्रोह का तात्कालिक कारण रहा। तात्कालिक कारण तो धर्म में हस्तक्षेप का संदेह रहा, इसके बारे में मैं अभी डिटेल में बताऊंगा। फिर दूसरा राजनीतिक और प्रशासनिक कारण रहे, फिर आर्थिक कारण, फिर इसी तरह सामाजिक व धार्मिक कारण, इसी तरह सैनिक कारण है। तो आइए सबसे पहले हम तात्कालिक कारण पर चर्चा करते हैं। तो तात्कालिक कारण जो रहा वो चर्बी लगे कारतूस यानी धर्म में हस्तक्षेप रहा। सरकार ने मस्किटो यानी ब्राउन बैस की जगह दिसंबर 1856 में भारत में इनफील्ड राइफलों का प्रयोग शुरू किया। अब इन राइफलों को प्रयोग करने से पहले कारतूस को दांत से यानी मुंह से काटना पड़ता था। ये खबर फैल गई, अफवाह फैल गई बंगाल सेना में कि जो चर्बी लगे कारतूस है उनमें गाय और सुअर की चर्बी है। इसके मद्देनजर अब सीधे जो सैनिक थे दोनों ही धर्मों के, चाहे वो मुस्लिम हो या हिंदू हो, उन्होंने अपने धर्म में इसे हस्तक्षेप माना। उनका यह विश्वास हो चला कि अंग्रेज उनका धर्म भ्रष्ट करना चाहते हैं और यह यही तत्कालिक कारण रहा। इसके बाद देखते हैं हम दूसरा कारण, राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था। तो सबसे पहले तो इसके लिए लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि और डलहौजी की विलय नीति इसके लिए जिम्मेदार रही।
प्रश्न पूछा जाता है कि लॉर्ड डलहौजी की सहायक संधि को सबसे पहले किसने स्वीकार किया? तो हैदराबाद के निजाम ने स्वीकार किया। तो हैदराबाद के निजाम ने सत्रह सौ अट्ठानवे में स्वीकार किया। इसके बाद मैसूर, तंजौर, अवध, पेशवा आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा तो ये देख लीजिएगा। इसके बाद से इन सभी के बाद, संधियों के बाद भी ब्रिटिश शासन यानी जो ब्रिटेन था, जो यूँ कहिए कि कंपनी थी, वो संतुष्ट नहीं थी इतने से। वो चाहती थी कि पूरा का पूरा जो भारत का राज्य है वो सब अंग्रेजों की अंतर्गत यानी कंपनी के अंतर्गत आ जाए। इसी को मूर्त रूप दिया डलहौजी की विलय नीति ने। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति ने हड़प नीति के अंतर्गत सबसे पहले डलहौजी ने किस क्षेत्र को अपनी यानी किस रियासत को अपने ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया? तो सतारा को। 1848 में प्रश्न पूछा जाता है। इसके बाद तंजौर, अन्य क्षेत्र भी जो जैतपुर और संबलपुर है, बघाट, उदयपुर, झांसी, सबको अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया। तंजावुर और कर्नाटक के नवाबों की उपाधियां छीन ली, नाना साहब को पेंशन देना बंद कर दिया। अवध का राज्य था उस पर कुशासन का आरोप लगाकर अठारह सौ छप्पन में वहां के जो नवाब थे, नवाब वाजिद अली, उन्हें पद से हटा दिया और ब्रिटिश राज्य में मिला लिया। अवध में तो एक चीफ कमिश्नरी भी बनाई गई जिसका कमिश्नर हेनरी लॉरेंस को नियुक्त किया गया। इन सब परिस्थितियों के बीच में अब ये सभी जो राज्य थे ये कहीं ना कहीं अंग्रेजों से ये ताक में थे कि कब मौका मिले और हम अंग्रेजों के खिलाफ बगावत शुरू कर दें। इधर मुगल बादशाह के साथ अपमानजनक व्यवहार भी अंग्रेज कर रहे थे। 1803 में सबसे पहले मुगल बादशाह ब्रिटिश संरक्षण में आ गए थे। इसके बाद लॉर्ड एम्सहर्स्ट ने 1823 में, जो कि बादशाह अकबर द्वितीय के साथ उनके दरबार में बराबरी के स्तर पर मिला था। गवर्नर जनरल ऑकलैंड ने बादशाह को अपना दावा छोड़ने का के लिए कहा। इसी तरीके से गवर्नर जनरल एलनबरो ने बहादुर शाह को भेंट देनी बंद कर दी थी, सिक्कों से उनके नाम हटा दिए। इसके बाद डलहौजी ने तो बहादुर शाह को दिल्ली लाल किला खाली करने के लिए कहा था। कैनिंग ने तो यहाँ तक कह दिया कि अब बहादुर शाह के बाद कोई भी मुगल बादशाह का उत्तराधिकारी नहीं होगा। इन सब परिस्थितियों के बीच मुस्लिम भावनाएं भी गंभीर रूप से आहत हुई थी। इन्हीं सब में अठारह सौ चौवन में लॉर्ड डलहौजी द्वारा भूपतियों और जमींदारों की जागीरों की जांच करने के लिए 1832 के एक्ट के तहत बंबई में एक इनाम कमीशन की गठित की गई यानी स्थापना की गई। इस कमीशन ने पैंतीस हजार जागीरों की जांच की और दक्कन में लगभग बीस हजार जागीरों को जब्त कर लिया। अब इसके कारण जमींदार भी अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह में शामिल हो गए। इसके बाद से भारतीयों के साथ जो भेदभावपूर्ण व्यवहार था, कोई भी भारतीय प्रशासन में उच्च पद पर नहीं बैठ सकता था। एक महत्वपूर्ण पॉइंट है कि अठारह सौ अट्ठावन में सर सैयद अहमद खां, जिन्होंने विद्रोह के कारणों पर अपनी पुस्तक असबाब बगावत हिंद, यह भारतीय भाषा में विद्रोह की प्रथम पुस्तक भी है, अंग्रेजी में इसका नाम है the causes of the Indian revolt 1858 में लिखी थी। उसमें यह विद्रोह की यानी उन्होंने यह घोषणा की कि यह जो विद्रोह है इसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण भारतीयों का प्रशासनिक तंत्र में उच्च पदों पर न होना है। इसी इसी तरीके से आर्थिक कारण है। आर्थिक कारण की चर्चा मैंने लास्ट पिछले कई लेक्चरों में की है। आर्थिक कारण के मद्देनजर अगर हम बात करें तो ये पूरा उद्योग धंधा चौपट हो चुका था, शिल्पकारी, हस्तकारी सब कुछ अंग्रेजों ने चौपट कर दी थी। भारतीयों को जो यहाँ के जो भी वर्ग थे, चाहे किसान हो, शिल्पकार हो, हस्तशिल्पकार हो, दस्तकार हो, सभी एकदम बिल्कुल लाचार स्थिति में पहुँच गए थे। सूती वस्त्र उद्योग पूरी तरह नष्ट हो गया था। भारत का मैनचेस्टर कहा जाने वाला ढाका बर्बाद हो गया, मुर्शिदाबाद उज, उजड़ चुका था, सूरत भी अब पूरी तरीके से बदसूरत हो गया था। तो अंग्रेजों की ये सारी नीतियाँ रही। फिर भारतीय कपड़ों पर ज़्यादा कर लगाना, निर्यात पर और आयात पर अलग-अलग तरीके से भेदभावपूर्ण नीति, यानी पूरी पूरी तरीके से जो भारतीय दरिद्रता थी, इसके लिए एक अलग लेक्चर भी है, आपके जो भी स्क्रीन पर आई बटन में दिख रहा होगा उसे देख लीजिएगा। तो ये आर्थिक सारे जो कारण रहे ये बहुत ज़्यादा जिम्मेदार रहे। इसके बाद सामाजिक और धार्मिक कारणों पे भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो अंग्रेजों की नीतियाँ रंग भेद की भावना से प्रेरित थी। वे भारतीयों को बड़े हेय दृष्टि से देखा करते थे। वे हिंदुओं को बर्बर और मुसलमानों को कट्टरपंथी और निर्दयी और बेईमान समझते थे। इन्हीं सब के बीच अठारह सौ उनतीस में बेंटिंक के समय सती प्रथा बंद की गई। फिर कैंपबेल द्वारा हार्डिंग के समय अठारह सौ चौवालीस में नरबलि पर का दमन किया गया। फिर जॉन शोर के समय सत्रह सौ पंचानवे में कन्यावध बंद किया गया। एलन बरो ने अठारह सौ तैंतालीस में दास प्रथा पर रोक लगाई। अठारह सौ छप्पन में विधवा विवाह अधिनियम, बाल विवाह अधिनियम, इसके अलावा अंतर्जातीय विवाह अधिनियम, ये सब पारित हुआ। इससे भारतीयों को अपने धर्म, धार्मिक प्रतिष्ठा, सामाजिक प्रतिष्ठा में पर चोट लगी कि उनका ये मानना था कि ये अंग्रेज जो है हमारे धर्म को अब नष्ट कर देना चाहते हैं। दोस्तों एक एक पॉइंट महत्वपूर्ण है जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, ध्यान से समझिए और इसका नोट्स जरूरी लगे तो आप बना लीजिए या फिर इसे अच्छी तरीके से कई बार कंठस्थ करने की कोशिश कीजिए। इसी के सबके मद्देनजर अठारह सौ तेरह में ईसाई मिशनरियों को भारत आने की अनुमति दी गई। अब ईसाई उन्होंने अपने धर्म का प्रचार प्रसार करना शुरू किया तो भारतीयों को, चाहे वो मुस्लिम हो हिंदू, उनको ये लगा कि ईसाई जो है अब भारतीयों को इस यानी अब धर्म परिवर्तित कर अपने धर्म में बुलाना चाहते हैं, परिवर्तित करना चाहते हैं। तो इन सब के मद्देनजर भी धार्मिक भावनाएं काफ़ी आहत हुई थी। इसके बाद से इन्हीं सब में सरकार ने मंदिरों और जमींदारों की जायदादों पर कर लगा दिया। अठारह सौ पचावन पचास में धार्मिक अयोग्यता अधिनियम, जिसे लेक्स लोकी कानून भी कहते हैं, पारित किया गया। महत्वपूर्ण है ये। इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य हिंदू रीति रिवाजों में परिवर्तन लाना था। इसके तहत अभी तक धर्म परिवर्तन करने पर व्यक्ति अपनी पैतृक संपत्ति से वंचित हो जाता था, लेकिन लेक्स लोकी कानून के पारित होने के बाद अगर कोई व्यक्ति ईसाई धर्म स्वीकार कर लेता है तो वह पैतृक संपत्ति से वंचित वंचित नहीं होगा। तो ये भेदभावपूर्ण नीतियाँ रही। सैनिक कारणों की अगर चर्चा करें तो सैनिक कारणों में तो ब्रिटिश सेना विशेषकर बंगाल में 60 प्रतिशत सैनिक अवध से पूछा जाता है, सर्वाधिक सैनिक किस राज्य से थे तो अवध से थे। तो ये सब उसके अलावा उत्तरी पश्चिमी प्रांतों से आते थे, जिसमें ब्राह्मण और राजपूत थे। तो भारतीय सैनिकों को चार्ल्स नेपियर ने उच्च जातीय भारी के सैनिक कहा। चार्ल्स नेपियर का कहना था कि इन भारतीय सैनिकों पर विश्वास नहीं किया जा सकता था, इसलिए भारतीय सैनिकों को कोई भी उच्च पद प्रदान नहीं किया जाता था। इसके अलावा लॉर्ड कॉर्नवालिस की आंग्लीकरण की नीति रही भी सामने रही, जिसके कारण सेना में भारतीय सैनिकों की पद वृद्धि भी नहीं हो सकती थी। इसके अलावा उनका वेतन भी यूरोपीय सैनिकों से बड़ा कम था। अनुपात में भले ही भारतीय सैनिक और यूरोपीय सैनिक पाँच संबंधे एक के अनुपात में थे, लेकिन उनका भारतीयों का महत्व बड़ा ही कम था। इन सब के मद्देनजर अठारह सौ छप्पन में कैनिंग द्वारा सामान्य सेना भर्ती अधिनियम लाया गया, जिसके तहत बंगाल के भावी सैनिकों के लिए आवश्यक कर दिया गया था कि जहाँ भी सरकार की आवश्यकता होगी उन्हें वहाँ जाना पड़ेगा। इस नियम द्वारा सैनिकों को समुद्र पार भी भेजा जाएगा। अब यह नियम तो हिंदू धर्म के बिल्कुल अनुकूल नहीं था। इसके अलावा अठारह सौ चौवन में डाकघर अधिनियम पारित किया गया, जिसमें सैनिकों को दी जाने वाली निःशुल्क डाक सुविधा समाप्त कर दी गई। इसके अलावा आंग्ल अफगान युद्ध में अंग्रेजों की हार और पंजाब में संघर्ष के दौरान अंग्रेजी सेना को हुई भारी क्षति ने भारतीयों के मन में यह विश्वास पैदा कर दिया कि अंग्रेज अपराजित नहीं है, ये इन्हें पराजित किया जा सकता है, यह अजेय नहीं है। तो इन सबके मद्देनजर ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विद्रोह हुआ। तो कारणों पे मैंने चर्चा की, आइए विद्रोह की असफलता के कारण देख लेते हैं। तो सबसे बड़ा कारण रहा कि संगठन का अभाव था, अखिल भारतीय नेतृत्व नहीं था, सब अपने अपने तरीके से अपने अपने स्वार्थ के लिए ही लड़ रहे थे। आपने देखा कि उच्च वर्ग और बहुत सारे जो वर्ग थे उनका तो सहयोग ही नहीं था। इसके अलावा अधिकांश देसी नरेशों व राज सामंतों का राजभक्त वो बने रहे। इस संदर्भ में कैनिंग का एक कथन भी है। लॉर्ड कैनिंग ने कहा कि यदि सिंधिया भी विद्रोह में सम्मिलित हो जाए तो मुझे कल ही बिस्तर गोल करना होगा। ये स्टेटमेंट याद रखिएगा। इसी तरीके से तय हुआ था कि इकतीस मई को यह विद्रोह होगा और विद्रोह को 10 मई को ही कर दिया गया। सैनिक अपने आप पर काबू नहीं रख पाए, तो संसाधन सीमित थे, इनके पास छोटे-छोटे बंदूक, असलहे या फिर जो भी तीर धनुष थे यही सब थे, जबकि अंग्रेजों के पास बड़ी-बड़ी तोपें, नए-नए तरीके की बंदूकें थी, तो सीमित संसाधन थे। कुल मिला जुलाकर विद्रोह की असफलता का वास्तविक कारण भारतीयों की वीरता अथवा साहस की भावना का अभाव नहीं थी, बल्कि शिक्षित वर्ग की उदासीनता तथा राष्ट्रीय भावना की कमी होना था, जिससे आंदोलन का कुशलता से नेतृत्व नहीं किया जा सका और यह अपने तात्कालिक लक्ष्यों की प्राप्ति नहीं कर सका। इस तरीके से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को हम असफल कह सकते हैं, लेकिन इसका दूरगामी परिणाम भी हुआ।
क्या क्या परिणाम हुआ? सबसे पहले इसका परिणाम तो ये हुआ कि कंपनी के शासन की समाप्ति कर दी गई और 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद के मिंटो पार्क में लॉर्ड केनिंग ने यह घोषित किया कि अब ब्रिटिश जो महारानी होगी उनका शासन भारत पर चलेगा, कंपनी का शासन समाप्त हो गया। इस तरीके से भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन पारित किया गया, जिसके तहत अब कंपनी से जो अधिकार था, नियंत्रण था भारत का, वो छीन कर ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया गया। सरकार को प्रशासनिक नियंत्रण कंपनी, सरकार का प्रशासनिक नियंत्रण अब कंपनी के अधीन चला गया। इस तरीके से अब एक भारतीय राज्य सचिव का भी पद का भी सृजन किया गया। क्राउन के प्रतिनिधि के रूप में वही भारत पर शासन को नियंत्रित करने लगा, लेकिन भारत का ये जो राज्य सचिव था ये लंदन में बैठा करता था। इसी तरीके से गवर्नर जनरल की स्थिति में परिवर्तन हो गया। अब गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा, अर्थात वह ब्रिटिश तात के वैयक्तिक प्रतिनिधि के रूप में भारत पर शासन करने लगा। तो वायसराय जब वह भारतीय रियासतों से मिलने जाता था तो उसे क्या, यानी वह भारतीय रियासत के जो राजा थे उनके साथ कोई संधि पत्र, विलय पत्र, तो ये महारानी के प्रतिनिधि के रूप में जाता था और उसे वायसराय कहा जाता था। और जब वो भारत पर शासन करता था तो उसे गवर्नर जनरल कहा जाता था। सरकारी नीतियों में भी परिवर्तन की घोषणा की गई, ढेर सारे परिवर्तन हुए। अठारह सौ छिहत्तर में महारानी विक्टोरिया द्वारा कैसरे हिंद की उपाधि धारण की गई। तो इन सबके मद्देनज़र जो भी साम्राज्य यानी जो भी ज़मीनें छीनी गई थी, जो सामंत थे, तालुकदार थे, उन्हें उनकी सुविधाएँ वापस की गई। ये इसलिए था कि भारतीय प्रजा को ये विश्वास दिला दिया जाए कि सरकार भारतीयों की प्राचीन जो परंपराएँ हैं, रीति रिवाज है, उनकी अवमानना नहीं करेगी और सरकारी नौकरियों में किसी प्रकार का जाति धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करेगी। हालाँकि ये सब अंग्रेजों के फायदे के लिए ही था। सेना का पुनर्गठन किया गया, पील आयोग का गठन किया गया, जिसके आधार पर अब भारतीय यूरोपीय सैनिकों का अनुपात पाँच संबंध एक से घटाकर दो संबंध एक कर दिया गया। इसी तरीके से प्रशासनिक सेवा में भारतीयों को स्थान दिया गया। इसके लिए अठारह सौ इकसठ में भारतीय लोक सेवा अधिनियम बनाया गया, जिसके अंतर्गत प्रत्येक वर्ष लंदन में एक प्रतियोगी परीक्षा आयोजित करने की व्यवस्था की गई, जिसमें भारतीय भाग ले सकते थे। हालाँकि इससे जाति विभेद को बढ़ावा दिया गया। अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के लिए मुसलमानों को सीधे तौर पर जिम्मेदार माना और उनके प्रति अनुदार की नीति अपनाई, यानी अनुदार रुख अपनाया। फिर हिंदुओं की अपेक्षा मुसलमानों पर अधिक जुर्माना लगाया गया, जिससे मुसलमानों में हिंदुओं के प्रति एक रोष उत्पन्न हो गया। यही अंग्रेज चाहते थे और द्विराष्ट्रीय सिद्धांत की पृष्ठभूमि अंग्रेजों ने तैयार कर दी और यहाँ से फूट डालो और राज करो की अंग्रेजों की नीति अब प्रारंभ होती है। फिर ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रवाद का उदय भी प्रारंभ होता है। राष्ट्रीय भावना अब यहाँ से धीरे धीरे लोगों के मन में दिखनी शुरू होती है।
तो हम अगर अठारह सत्तावन की क्रांति की असफलता देखते हैं तो उसकी जो परिणाम दूरगामी रहे उसे भी देखना बड़ा जरूरी है। इसके बाद से इसका स्वरूप क्या रहा, ध्यान दीजिए, यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं कि किसने इसे सिपाही विद्रोह कहा, तो sir Syed Ahmad Khan, sir John Lawrence और सीले, इन तीन लोगों ने इसे सिपाही विद्रोह कहा। किसने राष्ट्रीय विद्रोह कहा, तो बेंजामिन डिजरेली और अशोक मेहता ने राष्ट्रीय विद्रोह कहा था अठारह सत्तावन के विद्रोह को। दामोदर विनायक सावरकर ने भारत का स्वतंत्र स्वतंत्रता संग्राम इसे कहा। फिर आरसी मजुमदार ने इसे तथाकथित प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, न प्रथम न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, यह स्टेटमेंट दिया था। फिर राष्ट्रीयता की अभाव में एक स्वतंत्रता संग्राम, यह एस एन सेन ने कहा था। जो सुरेंद्र नाथ सेन यानी एस एन सेन थे वह अठारह सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम के सरकारी इतिहासकार थे। इसी तरह एक सैनिक विद्रोह जिसका तात्कालिक कारण चर्बी युक्त कारतूस था, यह किसका कथन था? पी रॉबर्ट्स का। फिर सुनियोजित स्वतंत्रता संघर्ष किसने कहा? सावरकर व पट्टाभि सीतारामैया। तो ये सब स्टेटमेंट महत्वपूर्ण है, किसने क्या कहा। तो अठारह सत्तावन की क्रांति का वास्तविक स्वरूप क्या था, इस पर अभी भी विद्वानों में, इतिहासकारों में मतभेद की स्थिति बनी हुई है। इसके बाद से अठारह सत्तावन के विद्रोह पर प्रमुख पुस्तकें हैं, बड़ी महत्वपूर्ण हैं, देख लीजिए। First war of Indian independence किसकी पुस्तक है? V D Savarkar. Hindi में है कि भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, यह मराठी भाषा में लिखी गई थी। फिर द ग्रेट रिबेलियन, ये अशोक मेहता की पुस्तक है, मैचिंग में सब पूछे जाते हैं। फिर 1857 एस एन सेन की। फिर the Sepoy mutiny and the revolt of 1857, ये आर सी मजुमदार की। इसके बाद causes of the Indian revolt, ये सैयद अहमद खां की, सर सैयद अहमद खां की पुस्तक है, जिसे असबाब बगावत हिंद भी कहा जाता है। भारतीय भाषा में विद्रोह की यह प्रथम पुस्तक है। सभी पुस्तक महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद से कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट देख लेते हैं। अठारह जो कि प्रीलिम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय लंदन टाइम्स अखबार के संवाददाता डब्ल्यू एच रसल ने भारत की यात्रा की थी। अगला है कि निम्न अंग्रेज अधिकारियों में किसकी मृत्यु लखनऊ में हुई, ये प्रश्न पूछा जाता है, पहले भी मैंने जिक्र किया, नील हैवलॉक और लॉरेंस की। इसके बाद है अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष के दौरान बुंदेलखंड क्षेत्र में महिलाओं द्वारा घाघरा पलटन की स्थापना की गई। नेक्स्ट है, किसने कहा था अगर विद्रोहियों में एक भी योग्य नेता निकला होता तो हम सदा के लिए युद्ध हार जाते, तो ये जॉन लॉरेंस ने कहा। इसके बाद है बेगम हजरत महल को उनके शौहर किस नाम से पुकारते थे? जो नवाब वाजिद अली थे वो महक परी के नाम से संबोधित करते थे। रानी लक्ष्मीबाई का जन्म बनारस में हुआ था। इन्हें मणिकर्णिका, मनु छबीली इत्यादि नामों से भी जाना जाता था। दामोदर इनके दत्तक पुत्र और आनंद राव, सॉरी दामोदर इनके पुत्र और आनंद राव इनके दत्तक पुत्र थे। तो जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई तो इनके जो रानी लक्ष्मीबाई का द, के दत्तक पुत्र थे आनंद राव, यही जीवित थे। इसके बाद अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का governor general Lord Canning, Mughal बादशाह कौन था? बहादुर शाह द्वितीय, ब्रिटिश प्रधानमंत्री लॉर्ड पामर्स्टन था और ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया। तो दोस्तों बड़े महत्वपूर्ण टॉपिक पे मैंने चर्चा की।
निश्चित रूप से अगर आपने वीडियो पूरा देखा होगा तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। मैं आपके सामने एक चार्ट रखता हूँ, इसे ध्यान से समझ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसकी चर्चा मैंने पहले की है, विद्रोह के केंद्र और नेतृत्वकर्ता कौन कहाँ कहाँ का नेतृत्व करता रहा, तो प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। आप देख लीजिए, बिहार, दिल्ली, कानपुर, झांसी, लखनऊ, बरेली, फैजाबाद, इलाहाबाद, गोरखपुर में गजाधर सिंह ने नेतृत्व किया था। इसी तरीके से मथुरा में देवी सिंह ने, मेरठ में कदम सिंह ने, ये भी महत्वपूर्ण है। मंदसौर में तो मंदसौर जो कि मध्य प्रदेश में, यहाँ शाहजादा हुमायूं फिरोज शाह ने नेतृत्व किया था, तो ये सब महत्वपूर्ण है। इसके बाद से गंजाम में राधे कृष्ण दंड सेना, पहले भी मैंने जिक्र किया, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। इसके बाद से जाते जाते विद्रोह और दमनकर्ता, इस पर भी चर्चा हुई, फिर भी एक चार्ट के माध्यम द्वारा देख लीजिए। दिल्ली में निकोलसन हडसन ने दमन किया, लखनऊ में कैम्बेल ने, कानपुर में कैम्बेल हेवलाक ने, झांसी में यूरोज ने विद्रोह का दमन किया, इलाहाबाद में और बनारस में कर्नल नील ने और बिहार में विलियम टेयर ने। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपकी समझ 1857 की क्रांति पर विकसित हुई होगी। धन्यवाद दोस्तों।